Hello friends, Nisha Charel vlog में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रेमेडी। सर्दी, खांसी, बलगम वगैरह में ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और ख़ास करके बलगम में। और अभी तो मौसम बदल रहा है तो ये रेमेडी आप लोगों को बहुत ही काम में आने वाली है। तो इसके लिए मैंने काली मिर्च ले ली है। काली मिर्च आप लोग बीस या पच्चीस ले सकते हैं और फूल वाली लौंग लेना है, ऐसी लौंग नहीं लेना है। आप लोगों को देखना है कि ये इसमें फूल है कि नहीं, तो चुन के ही लेना है, फूल वाली लेना है। और आप लोग लौंग नहीं लेना चाहते हो तो दालचीनी का एक टुकड़ा लेना है, जो मैंने अभी दिखाया है इतना, दोनों एक साथ नहीं लेना है। और थोड़ी सी हल्दी लेना है हमें, हल्दी एंटीबायोटिक होती है तो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और सेंधा नमक लेना है, दूसरा वाला हम यूज़ करते हैं खाने में, वो वाला नमक नहीं लेना है, व्रत वगैरह में हम यूज़ करते हैं वही वाला नमक लेना है। और एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लेना है और हनी लेना है। हनी भी हमें अच्छा लेना है। आप लोग ट्राई करिए कि आप थोड़ा अच्छा वाला देसी वाला हनी यूज़ करें। तो ये सारी सामग्री हमें लेना है। और अब आप लोगों को पेन या तवा ले लेना है और गरम करके अच्छे से लौंग और काली मिर्च को अच्छे से गरम कर लेना है, थोड़ा थोड़ा सेक लेना है। जब तक उसका कलर चेंज नहीं हो जाता तब तब तक आप लोगों को इसे धीमी आंच पर भून लेना है। और फिर खलबट्टे में अच्छे से उसको कूट लेना है, थोड़ा दरदरा ही कूटना है। और ये सारी लौंग और काली मिर्च हमारे गले के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है फ्रेंड्स। और ये तवा है वो गर्म है तो उसके ऊपर मैं अदरक का टुकड़ा रख देती हूँ ताकि ये अदरक का टुकड़ा है वो अच्छे से गर्म हो जाए। और ये सारी सामग्री सीख गई है, अच्छे से भून गई है काली मिर्च और लौंग, तो उसको मैंने खलबट्टे में अच्छे से कूट लिया है। दरदरा हमें कूटना है, ज़्यादा बारीक पाउडर नहीं बनाना है। और ये देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी आप लोगों को रखनी है, आप लोग देख सकते हैं ऐसी कंसिस्टेंसी रखनी है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। और अदरक को मैंने अब छोटी वाले ग्रेटर लेके अच्छे से छीन लिया है, कद्दूकस कर लिया है। मैंने गरम किया था तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रेट हो गया है। अदरक को ग्रेट करके आप लोगों को एक बारीक वाला कॉटन का कपड़ा लेना है। बारीक वाला कॉटन का कपड़ा नहीं हो तो आप लोग रुमाल भी ले सकते हैं, रुमाल तो हर घर में अवेलेबल होता ही है, तो उससे भी हमारा काम है वो चल जाएगा। तो अदरक अंदर डाल के अच्छे से हमें ऐसे करके निचोड़ लेना है अदरक के जूस को। तो आप लोग देख सकते हैं मेरा जूस है वो निकल चुका है और बहुत ज़्यादा ही निकला है। हम लोगों ने अदरक गर्म किया था तो अदरक है वो सॉफ्ट हो गया था तो बहुत जल्दी निकल गया है। और ये इतना सारा जो जूस है वो निकला है। और अब मैंने हनी ले लिया है, करीबन डेढ़ चम्मच जितना हनी मैंने लिया है।
और जो लौंग और काली मिर्च का जो हमने पाउडर बनाया है वो आप लोग आगे भी बनाकर रख सकते हैं, जब यूज़ हो तब निकाल के आप लोग उसका यूज़ कर सकते हैं। और मैंने हनी में मैंने अदरक का जूस डाल दिया है, थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और थोड़ा सा हमें सेंधा नमक डालना है, खाने वाला नमक हमें यूज़ नहीं करना है। और हमें जो पाउडर बनाया था दरदरा सा वो मैंने ले लिया है, काली मिर्च और लौंग का। तो ये निकाल रही हूँ मैं, इतना सा आप लोगों को बच्चों को देना हो तो दे सकते हैं, बच्चों को ज़्यादा नहीं देना है। और जो तीन चौथाई मैंने लिया है वो आप लोग बड़ों को दे सकते हैं। और ये थोड़ा सा साइड में मैंने निकाला है, इतना ही आप लोगों को बच्चों को देना है। और छोटे बच्चों को हमें नहीं देना है, दो साल के ऊपर के बच्चों को ही हम ये रेमेडी दे सकते हैं, इससे छोटे बच्चे को नहीं हमें देना है। छोटे बच्चों को हॉस्पिटल में चेकअप करवाने के बाद ही हमें कुछ भी देना है। तो फ्रेंड्स, मैंने ये सब चीज़ें मिक्स कर ली है और ये सब आप लोगों को सुबह सुबह में ही लेना है। एक चम्मच जितना जो बड़े बुज़ुर्ग है उसको ले लेना है और छोटे बच्चों को आधा चम्मच के करीबन देना है। और शाम को आप लोगों को खाने के बाद सोने के वक्त आप लोगों को इस रेमेडी का यूज़ करना है और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा कारक है और इसका यूज़ आप कर।